क्या हमारी सब्जियाँ कम पौष्टिक होती जा रही हैं? कई लोगों का मानना है कि दशकों पहले जो खाना हम खाते थे वो आज के खाने से कई गुना ज्यादा पौष्टिक हुआ करता था। पर क्या ये सच है? अगर है तो इसकी वजह क्या है और क्या भविष्य में हमें इससे दिक्कत हो सक- हो सकती है? आज के Veritasium के एपिसोड में हम यही जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
जानेंगे।
सबसे पहला सवाल जो मन में आता है कि ये जो प्लांट्स में nutrients जैसे कि विटामिन्स, प्रोटीन्स कम होने की बात हम कर रहे हैं, क्या इसका कोई साइंटिफिक प्रूफ भी है कि ऐसा हुआ है या हम बस ऐवें ही इसके पीछे पड़े हैं? तो आपको जानकर खुशी होगी कि 2004 में एक रिसर्च पब्लिश की गई थी जिसमें 43 नॉर्मल कॉमन गार्डन क्रॉप्स को स्टडी किया गया था। स्टडी से पता चला कि 1950 से 1999 तक उन क्रॉप्स की न्यूट्रिशनल वैल्यू में काफी गिरावट आई है। इस समय के दौरान प्रोटीन लेवल्स 6%, विटामिन सी 15% और विटामिन बी टू के लेवल्स तो चौंका देने वाले 38% तक कम हो गए थे। इसी के साथ साथ आयरन और कैल्शियम के लेवल्स में भी कमी पाई गई थी। हाँ, नंबर्स थोड़े इधर-उधर हो सकते हैं, भला 1950 में कोई उन्हें अच्छे से मेजर कैसे करता, पर फिर भी कुछ लोगों का मानना है कि 50 साल पहले मौजूद एक किलो टमाटर आज के एक किलो टमाटर से ज़्यादा nutritious होंगे। मतलब अगर 50 साल पहले एक किलो टमाटर में 20 ग्राम विटामिन होता होगा तो आज एक किलो टमाटर में सिर्फ 10 से 12 ग्राम ही होगा। और कई और स्टडीज भी इसी तरफ इशारा कर रही हैं। तो अगर सब्जियों में nutrients कम हो रहे हैं और ऐसा आगे भी हो सकता है तो इसकी वजह क्या है, ये जानना ज़रूरी है, वरना एक point पर हमारा वजूद ही खतरे में आ जाएगा। कुछ लोग ऐसा सोच सकते हैं कि समय के साथ सॉइल के nutrients में आई कमी के कारण ऐसा हो सकता है। अब क्योंकि प्लांट्स सॉइल से ही nutrients लेकर ग्रो करते हैं तो बड़ी तादाद में फार्मिंग करना इसका कारण हो सकता है। जब ज़्यादा प्लांट्स उगाए जाएँगे एक ही सॉइल पर तो nutrients जल्दी खत्म हो जाएँगे, रिप्लेनिश होने का टाइम ही नहीं मिलेगा। ऐसे बाद में ग्रो करने वाले प्लांट्स के लिए कम nutrients बचेंगे। और अगर आप माइक्रो nutrients जैसे मिनरल्स को देखें तो हाँ, प्लांट्स में इनकी कमी आई भी है, पर फार्मर्स तो फर्टिलाइजर्स का यूज़ करते हैं, वो इंश्योर करते हैं कि प्लांट्स को वो सारी ज़रूरत की चीज़ें मिल जाएं जो उनकी ग्रोथ के लिए ज़रूरी हैं। और यही होता भी है, उन्हें पूरे nutrients मिलते हैं। अगर प्लांट्स को पूरे nutrients नहीं मिलेंगे तो वो ग्रो ही नहीं करेंगे। <laughs> पर ऐसा नहीं होता, वो ग्रो करते हैं। हम आज भी बड़े पेड़ उगा सकते हैं। तो सॉइल में nutrients की कमी ही वेजीज में भी nutrients की कमी का कारण है, ये बात हजम नहीं होती। तो वेजीज में nutrients की कमी का और क्या कारण हो सकता है? सेलेक्टिव ब्रीडिंग के बारे में क्या ख्याल है? क्या वो रीजन हो सकता है? अगर आप इस वाइल्ड कॉर्न के प्लांट को देखें जिससे ब्रीड करके कॉर्न बनाया गया था, तो आप यकीन भी नहीं करेंगे कि कॉर्न इससे बनाया गया था। ये दोनों बिल्कुल अलग दिखते हैं। आजकल की कई सब्जियों के साथ ऐसा किया गया है। तो क्या सेलेक्टिव ब्रीडिंग की वजह से nutrients गायब हो रहे हैं? पर हमने तो जब से फार्मिंग शुरू की है प्लांट्स की क्रॉस ब्रीडिंग करते आ रहे हैं। इससे फलों को कीटनाशकों और मौसम में आए बदलाव से बचाने में मदद मिलती है और ऐसा करके हम उन्हें ज्यादा मात्रा में भी उगा सकते हैं। ये टेक्निक कारगर है। अब हम किसी भी क्रॉप को बड़ी मात्रा में उगा सकते हैं, वो भी कम समय में। पर क्या हमने ज्यादा क्रॉप उगाने के चक्कर में उनमें से nutrients को कम तो नहीं कर दिया? पर इसका पता कैसे चलेगा? I mean selective breeding plants को बदल देती है। अगर आप इस फ्रूट और इसी के 100 या हजार साल पुराने वाले रूप को देखें तो सेलेक्टिव ब्रीडिंग ने इसे बिल्कुल एक अलग पौधा बना दिया है। अब आप डायरेक्टली इसमें और इसके 100 साल पुराने वाले रूप के nutrients को कंपेयर नहीं कर सकते। तो सेलेक्टिव ब्रीडिंग ही न्यूट्रिएंट डिप्लीशन का कारण है। ये जानने के लिए एक ऐसा प्लांट चाहिए था जो अभी तक सेलेक्टिव ब्रीडिंग से गुजरा ही ना हो। पर कहाँ मिलेगा ऐसा पौधा? यहाँ हमें फसलों के दुश्मन जंगली पौधों की जरूरत पड़ेगी। एक ऐसा ही जंगली पौधा नॉर्थ अमेरिका में है। इसका नाम है गोल्डन रॉड वीड। ये बीज के लिए प्रोटीन का मेन सोर्स है, पर ह्यूमंस के खाने लायक नहीं है। इसीलिए आज तक ब्रीड करके इससे कोई नया प्लांट नहीं बनाया गया। पर भला हमें 100 या 200 साल पुराने वाले गोल्डन रॉड के सैंपल्स कहाँ से मिलेंगे? वेल, स्मिथसोनियन इंस्टीट्यूट 1842 से ही गोल्डन रॉड वीड्स के हजारों सैंपल्स रखे हुए हैं। तो साइंटिस्ट ने 1842 के सैंपल्स लिए और उन्हें 2014 के सैंपल से कंपेयर किया। इससे वे दोनों समय के गोल्डन रॉड वीड्स के nutrients लेवल्स को कंपेयर कर पाए और रिजल्ट्स हैरान करने वाले थे। उन्होंने पाया पुराने वीड्स के कंपैरिजन में 2014 की वीड्स में प्रोटीन का लेवल 30% तक कम हो गया था। इससे ये साफ होता है कि सेलेक्टिव ब्रीडिंग सब्जियों में घटते nutrients का कारण नहीं है। तो वो भला कौन सा कारण हो सकता है जिसकी वजह से 100 से 150 सालों में गोल्डन रॉड के प्रोटीन लेवल्स 30% तक गिर गए? CO2 के बारे में क्या ख्याल है? CO2 हवा में मौजूद प्लांट्स का फूड होता है, इससे वो जल्दी ग्रो करते हैं। पिछले कुछ डिकेड्स में हमारे एटमॉस्फेयर में CO2 का लेवल काफी बढ़ा है। ये 280 से 400 पार्ट्स पर मिलियन तक पहुंच गया है। अब ये भले ही सुनने में ज्यादा लगे, पर प्लांट्स के नजरिए से देखें तो अब उनके पास लगभग 50% ज्यादा खाना है और इसका असर हम स्पेस से भी देख सकते हैं। प्लांट्स अब पहले से ज्यादा ग्रीन दिखते हैं। CO2 के बढ़ने की वजह से प्लांट्स की ग्रोथ का बढ़ना, इसे ग्रीनिंग ऑफ प्लैनेट कहते हैं। साइंटिस्ट फेस या free air carbon dioxide enrichment नाम के एक एक्सपेरिमेंट की मदद से प्लांट्स की ग्रोथ पर CO2 के होने वाले असर की जांच करते हैं। इस एक्सपेरिमेंट में जहां उन्होंने प्लांट्स ग्रो किए थे, उनमें से कुछ जगह पर उन्होंने CO2 का लेवल थोड़ा बढ़ा दिया था आर्टिफिशियली, और ऐसा करने पर उन्होंने पाया कि जब गेहूं, जौ, चावल और आलू को ज्यादा CO2 मिली तो वो जल्दी बड़े हो गए थे। पर यही असली खेल होता है। वह जल्दी बड़े तो हो जाते हैं, पर उनमें nutrients उतने ही रहते हैं। वह बस ज्यादा कार्ब्स गेन करके मास बढ़ा लेते हैं। जापान और चाइना में की गई एक अलग स्टडी में साइंटिस्ट ने राइस की क्रॉप्स में CO2 के लेवल्स को बढ़ा दिया था, जिससे वह भविष्य में लगभग 50 साल बाद के एटमॉस्फेयर को सिमुलेट कर सकें। ऐसा करने पर उन्होंने पाया कि अब प्रोटीन के लेवल्स 10 परसेंट, आयरन के लेवल्स 7 परसेंट और जिंक के लेवल्स 5 परसेंट तक कम हो गए थे। पर प्लांट्स में nutrients का लो कॉन्सेंट्रेशन एक्चुअली में प्लांट्स को कम nutritious नहीं बनाता। बस पहले जितने nutrients आपको एक किलो टमाटर में मिलते थे, अब वो आपको डेढ़ किलो टमाटर में मिलेंगे। इसे डाइल्यूशन इफेक्ट कहते हैं। पर एक आम इंसान के लिए इस सब का क्या मतलब बनता है? वेल, साइंटिस्ट की माने तो 2050 तक डेवलपिंग वर्ल्ड में रहने वाले 10 से 15 करोड़ लोग अपने रोज के खाने में प्रोटीन की कमी के चलते प्रोटीन डेफिशिएंसी का शिकार हो सकते हैं। तो क्या इसका मतलब है कि अब हमें nutrients को टैबलेट्स की फॉर्म में लेना शुरू कर देना चाहिए, जैसे विटामिन सी की टैबलेट्स? वेल, नहीं, क्योंकि अभी तक इतना न्यूट्रिएंट डिप्लीशन नहीं हुआ है कि आपको उन्हें टैबलेट्स की फॉर्म में खाना पड़े। आप अभी भी एक वेल बैलेंस्ड डाइट से, जिसमें ढेर सारी वेजीज और फ्रूट्स हों, उससे अपनी सारी nutrients की ज़रूरतों को पूरा कर सकते हैं। पर इस डाइल्यूशन इफेक्ट से लोगों में ओबेसिटी यानी मोटापा ज़रूर बढ़ सकता है। देखिए, ये ऐसे काम करता है। हमें लगता है हमारा पेट भर गया जब हम एक सर्टेन अमाउंट ऑफ प्रोटीन खा लेते हैं। तो पहले अगर आपको ज़रूरत का प्रोटीन एक किलो लौकी से मिलता था, तो अब वो डाइल्यूशन इफेक्ट की वजह से आपको सवा किलो लौकी से मिलेगा। यहाँ 250 ग्राम बढ़ा हुआ मांस कार्ब्स और ऑयल का होगा, और यही दो चीज़ें ज़्यादा मात्रा में लेने पर मोटापा बढ़ाती हैं। वेल, ये तो बस एक थ्योरी थी, पर सच तो ये है कि CO2 का बढ़ता लेवल हमारे खाने में बदलाव करता आ रहा है और करता रहेगा। हेलो फ्रेंड्स, आई होप आपको Veritasium का ये एपिसोड पसंद आया होगा। और अगर आप ऐसे ही डीप में साइंटिफिक फिनोमेना और कॉन्सेप्ट्स को समझना चाहते हैं कूल डेमोज और एक्सपर्ट इंटरव्यूज से भरी हुई वीडियोस के थ्रू, तो नीचे दिए गए रेड बटन पर क्लिक कीजिए और Veritasium फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो अभी के लिए बाय, मिलते हैं Veritasium के अगले एपिसोड में।